हेलो दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हो आप सब। TCS Tata consultancy services में वैकेंसी आई हुई है, ऑफ कैंपस हायरिंग है। पोस्ट की बात कर लेते हैं तो 1456 वैकेंसी के लिए पोस्ट आई है, डायरेक्ट ऑफ कैंपस रिक्रूटमेंट है। इसके इसी वैकेंसी के कुछ अपडेट मैंने अभी कुछ टाइम पहले दिया था, लेकिन बहुत बंदों को जो है उसके फॉर्म सबमिट करने में प्रॉब्लम आ रही थी। That's why मैं आपके सामने ये अपडेट री अपडेट लेके आया हूँ। लेकिन आप ध्यान से देखिएगा, और जिन्होंने नहीं देखा है वो अप्लाई कर दीजिएगा, और जिन्होंने अप्लाई कर भी दिया है और नहीं हो पाया है उनके लिए भी है, और जिन्होंने कर दिया है अप्लाई तो वो स्किप करके वीडियो जा सकते हैं। अदरवाइज आप कमेंट सेक्शन में अपनी ब्रांच और पास आउट ईयर लिख के जाएंगे तो that is good for me. दोस्तों ये जो है हायरिंग आई है 2023 में, recruitment 2003, apply online for Tata consultancy services job. इसके साथ साथ जो है ये टोटल कितना है, ये कितनी वैकेंसी, वैकेंसीज एंड डिपार्टमेंट, किस किस डिपार्टमेंट में है। TCS hiring for various department across BPS and IT department. The total number of vacancies is more than 1500। देखिए ये बात बिल्कुल भी झूठ नहीं है कि 1500 प्लस हायरिंग्स हैं, और दो डिपार्टमेंट में, एक बिजनेस प्रोसेस सर्विसेज, एक IT information technology. तो मैं बिल्कुल आपको क्लियर कर दूं, जो सिविल वाले, जो जैसे कि रादर देन IT वाले ब्रांचेज है, और इसमें मैं एक वीडियो के स्टार्टिंग में ही एक चीज़ बोल देता हूं कि इसमें डिप्लोमा वाले एलिजिबल नहीं है, इसमें एलिजिबल है बीटेक और एनी ग्रेजुएट वाले। बट अगर आप डिप्लोमा वाले अप्लाई कर भी रहे हैं तो वो सिर्फ बिजनेस प्रोसेस सर्विसेज में करें, अदरवाइज वो IT में ना करें। वो सिर्फ बिजनेस प्रोसेस सर्विसेज में एलिजिबल है, डिप्लोमा की कोई सी भी ब्रांच। तो आपको इतना समझ में आ गया होगा। इसके बाद है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इन्होंने बोला है before applying for TCS recruitment it is essential to ensure that meet the eligibility criteria, hence are the detail. Age limit 18 years plus होनी चाहिए, plus education qualification must be graduation होनी चाहिए। बात कर लेते हैं इसमें सीटीसी की, जो मैंने आपको स्क्रीन पर रखा पे स्केल ही, expected pay scale candidate between 42,000 to 71,000 के आसपास रहने वाली है। दोस्तों इसके साथ साथ अभी आपको और काम की बात बताऊं, ये जॉब लोकेशन क्या होगी दोस्तों, इसमें जो है पैन इंडिया रहने वाली है। इसके साथ साथ वर्क फ्रॉम होम भी हो सकता है या वर्क फ्रॉम ऑफिस भी हो सकता है। दोस्तों इस वीडियो को तो मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा, बट उससे पहले एक छोटा सा अपडेट आपको अनअकैडमी के बारे में दे देता हूं। तो वीडियो बताने से पहले मैं एक छोटा सा अपडेट अनअकैडमी के बारे में दे देता हूं। दोस्तों मैंने आपको पहले भी कितनी बार बताया है कि अनअकैडमी एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां से आप अपनी ड्रीम जॉब पा सकते हैं। आज के टाइम में चल क्या रहा है, आपको जहाँ सभी को पता है कि आप डेली न्यूज़ में देखते हैं कि आज उस टीसीएस का ले ऑफ हुआ, या बड़ी-बड़ी जो एमएनसीज होती हैं, आज अमेजोन ने इतने आदमी निकाले, आज गूगल ने इतने आदमी निकाले, बट उसके पैरेलल में क्या चल रहा है, उसके पैरेलल में ये भी है कि वो जो बंदे निकलेंगे या फिर और दूसरी कंपनीज हैं जो इंडियन कंपनीज है या फॉरेन एमएनसी कंपनीज है, वो हायरिंग भी देने लग रही है। उसी बिहाफ पे सिर्फ मार्च मंथ में, मार्च से अप्रैल तक 1.25 लैक्स वैकेंसी अभी इंजीनियरिंग की निकली है और कोर इंजीनियरिंग ब्रांचेस की। अब कोर इंजीनियरिंग ब्रांचेस कौन-कौन है? सबसे पहले सिविल, Mechanical, Electrical और Electronics Engineers वालों के लिए। तो ये उनमें Unacademy की जो कंपनीज हैं 175 plus companies like JSW, Tata Technologies, Eureka, ABB, Siemens, Wipro, Volvo, इस तरीके की 175 प्लस कंपनीज में आप यहाँ जॉब पा सकते हैं। लेकिन उसके लिए आपको करना क्या होगा? उसके लिए आपको जो है इनका एक Placement Protection plan प्रोग्राम है जिसमें आपको जॉब इनकी 175 कंपनीज में मिल सकती है। और दोस्तों यहाँ आपको सिर्फ एनरोल करना है। एनरोल का लिंक आपको मैंने डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अभी आपको अपनी स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा शुभम जी जो है ये एनरोल किए थे और ये डायरेक्ट टेक महिंद्रा में पोस्ट हो चुके हैं। इनकी फोटो भी आपको दिख रही होगी। अगर आपको भी चाह, आप भी चाहते हैं कि आपकी जॉब ऐसे लगे, आप भी आगे बढ़ सके, तो आप ज़रूर इसमें एनरोल हो, specially for civil, mechanical, electrical और Electronics Engineers के लिए। तो सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जल्दी से जल्दी जाके साइन अप एनरोल करके जॉब ले लीजिए। फाइल हम दोबारा जॉब पे आ गए हैं। अब जॉब टाइप जैसे ही हम देखेंगे, the select candidate will be offered a full time permanent job. जी हाँ, फुल टाइम परमानेंट जॉब होने वाली है ये। एक्सपीरियंस की बात कर लेते हैं दोस्तों। फ्रेशर वालों को डायरेक्ट इन्होंने हायरिंग कर रहे हैं। यह सामने मेंशन है, fresher can apply for TCS recruitment 2023। Selection process क्या रहने वाला है, इंटरव्यू और डॉक्यूमेंटेशन बेस पे होगा, डायरेक्ट इंटरव्यू होगा, उसी के बेस पे यहाँ वैकेंसी होने वाली है। एप्लीकेशन फ़ीस क्या रहेगी दोस्तों? एप्लीकेशन फ़ीस की अगर बात कर लेते हैं, कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस इन्होंने नहीं रखी है और डायरेक्टली यहाँ हायरिंग कर रहे हैं। Apply Link, Apply Link कहाँ मिलेगा, कैसे अप्लाई करना है, इन्होंने सारे ही स्टेप्स बता दिए हैं जो कि मैं आपको अप्लाई भी करके दिखाऊंगा, जिससे आपकी सारी क्वेरी दूर हो जाएगी। Who can apply, कौन कौन कर सकता है? देखिए सबसे पहले तो आप फीमेल या मेल कोई भी है जिसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मीट हो रहा है यहाँ, वो यहाँ अप्लाई कर सकता है। इंपॉर्टेंट डेट्स क्या हो रहने वाली है दोस्तों, ये Notification शुरू कब से हुआ है, कब से इन्होंने बोला है दोस्तों? ये जो Notification शुरू हुआ है ये 1 मार्च से शुरू हुआ है। आज है अभी tenth March, tenth of March है और ये ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल तक चलेगा। और इसकी डेट ऑफ इंटरव्यू की अभी आई नहीं है, उसके बाद ही आएगी। बट यहाँ सैलरी बहुत अच्छी रहने वाली है, आपका फ्यूचर भी सेट होने वाला है। अब मैंने नीचे ही यहाँ देखेंगे click here to apply online form. जैसे ही हम इस पर चेक करेंगे अप्लाई ऑनलाइन फॉर्म पे हम देखेंगे तो यहाँ ये दो मोड में है। याद रखिएगा सबसे पहले तो जो ये, ये है ये सिर्फ डेस्कटॉप मोड में चलता है, मतलब ये तो लैपटॉप पे चल पाएगा या सिस्टम पे चल पाएगा, लेकिन बहुत भाइयों के पास लैपटॉप और डेस्कटॉप नहीं होगा। तो आपको क्या कर लेना है, यहाँ साइड में आपको तीन डॉट दिखेंगे, यहाँ नीचे ही आपको डेस्कटॉप साइट दिख जाएगी, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपका ओपन हो जाएगा, आपको इस तरीके का कुछ दिखेगा। तो इसके साथ साथ ये जो निकला है TCS next step की तरफ से, और यहाँ आपको रजिस्टर कर लेना है।
जैसे ही आप इसको रजिस्टर करेंगे तो आपके पास दो ऑप्शन आ जाएंगे, सबसे पहले बीपीएस, दूसरा आईटी। देखिए मैं आपको बताऊं, आईटी वालों के लिए ज़्यादा भीड़ नहीं है या बीपीएस वालों के लिए, क्योंकि ऑल ब्रांचेस एलिजिबल होंगी इसमें। तो हो सकता है जब आप इसमें अप्लाई करें तो आपको थोड़ा सा टाइम के लिए हो जाए, तो थोड़ा रुक के कर लीजिएगा, जब भी कीजिएगा कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आपका अप्लाई हो जाएगा। अब आ गई ये आईटी वाले की बात, मतलब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वाले की बात। जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं तो सबसे पहले आपका वेरिफिकेशन के लिए मेल मांगा जाएगा, मेल एड्रेस। याद रखिएगा आपका जो मेल एड्रेस होना चाहिए हंड्रेड परसेंट जो है ओके होना चाहिए, क्योंकि तभी आपको कोई भी आपको एप्लीकेशन फ़ीस या इसमें कोई फीस नहीं है, ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। जी हाँ, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, जिसके लिए आपको एक भी पैसा चार्ज नहीं लगना है। जैसे ही आप यहाँ मेल आईडी डालेंगे उसके बाद आपका नेम, आपका मोबाइल नंबर, आपका सीवी और आपसे Cover Letter और मांगेगा। अब Cover Letter क्या होता है? Cover Letter होता है अपने बारे में छोटी से छोटी बातों में ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर देनी। Cover Letter मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट आउट कर दिया है, वहाँ जाके ज़रूर देख ले Cover Letter, क्योंकि ऐसी इन्फॉर्मेशन आपके पास Cover Letter पे ही मिलेगी जो आपको जल्दी से जल्दी अप्लाई करने के लिए मजबूर कर दे। तो वहाँ जाके Cover Letter कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर दीजिएगा। कोई भी तरह की प्रॉब्लम होती है कमेंट सेक्शन में आप बताइएगा, मैं आपका हंड्रेड परसेंट सॉल्यूशन निकालने की कोशिश करूंगा। तो ये थी आपके लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों तक शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।